आज विश्वजीत जी यहाँ पे आए हैं और मैंने इनको देखा था, सुना था, लेकिन इतने करीब से आज जानने को मौका मिला और पता चला कि कितने बड़े कलाकार हैं और ऐसी ऐसी आवाज़ें इन्होंने मुझे सुनाई जो शायद मैं कभी सोच भी नहीं सकता कि ये आवाज़ें भी इनकी भी नकल हो सकती है। जैसे <clears throat> पुराने विलन थे कन्हैया लाल जी, प्रेम चोपड़ा जी तो ये हैं ही, लेकिन उसके साथ फिरोज़ खान साहब, विनोद खन्ना और एक आवाज़ आपने और सुनाई थी मुझे जो बहुत कम लोग करते हैं, प्रेम प्रेमनाथ जी की।
प्रेमनाथ जी की। प्रेमनाथ जी।
तो बहुत ही गज़ब के कलाकार हैं और इनका एक शो बहुत ही पॉपुलर हो रहा आजकल या ऑलरेडी पॉपुलर है, भाभी जी घर पे हैं। तो इन्हें आप लोग देखते होंगे, लेकिन अगर जो लोग नहीं देख रहे हैं ये सीरियल ज़रूर देखिए और ख़ास तौर पर हमारे दोस्त के लिए देखिए। और आज आप यहाँ पे आए, बहुत अच्छा लगा। हम लोग भी हमारे सीनियर्स को, मतलब हमारे गुरु माधव मोघे जी, जॉनी लीवर साहब, इनको देख के सीख के यहाँ तक पहुँचे। लेकिन मुझे आज भी लगा कि आज आपको मिलने के बाद मुझे और कुछ नया सीखने को मिला है।
नहीं नहीं सर।
और मुझे बहुत, मैं जब भी ऐसे अच्छे गुणी कलाकारों को सुनता हूँ तो बहुत इंस्पायर होता हूँ और फिर अपने घर में जाके मैं भी रियाज़ शुरू करता हूँ। तो आज आपने मुझे बहुत इंस्पायर किया है, बहुत खुशी हुई आपसे मिलके।
नहीं, और हम आपसे ही सब कुछ सीखे हैं। मैं 1987 में आपकी एक कैसेट सुनता था, वैसा करनी मंडली।
जी।
तो वहाँ से मुझे लगा कि मैं भी एक्टरों की आवाज़ निकालूं, मिमिक्री करूं, और वहाँ से मुझे जो शौक हुआ और फिर आपके मैंने काफ़ी शोज़ भी देखने आता था।
जी जी। जी।
देख के हिम्मत नहीं होती थी आपको आके मिलूं, शो देख के चला जाता था।
हाँ, मेरा चेहरा थोड़ा सीरियस है मैं नहीं, और नहीं नहीं लोग मुझे भी कुछ लोग जो मुझसे अब मिलते हैं ना, बोले आपसे मिलने को बहुत डर लगता था, बड़े सीरियस लगते हो।
नहीं, चेहरा मेरा ऐसा है कहीं। हाँ। मेरे साथ भी यही होता है।
<laughs>
मैं, वो नहीं कि प्रेम चोपड़ा जी का चेहरा करके बोलते हैं यार अकड़ू लगता है, लेकिन मैं हूँ नहीं, हम लोग आए नहीं ऐसे।
अकड़ू लगता है, हाँ। और अकड़ू नहीं है, और लेकिन मुझे देख के लगता है कि ये ये ज़रूर अभी दो मिनट में डांटेगा।
<laughs> तो और एक ऐसा डर सा भी रहता है ना जब नया नया आर्टिस्ट होता है तो एकदम एक रेस्पेक्ट भी होती है कि कहाँ मैं डिस्टर्ब तो नहीं कर रहा हूँ कहीं आके।
जी जी। जी जी। जी जी जी
लेकिन मैंने बहुत कुछ आवाज़ें जो है आपकी कैसेट सुन सुन के मैंने सीखी है और वहाँ से प्रेरणा मिली है मुझे, और आज आपके साथ बैठा हूँ आपके स्टूडियो में।
जी जी। जी।
आज मेरा बहुत बड़ा दिन है, अच्छा दिन है मेरा आज का। ये दिन मैं कभी नहीं भूलूंगा।
हम हम मेरा भी बहुत बड़ा दिन है क्योंकि अच्छा कलाकार अ, मुझे मिलने आया है और आपसे मुलाकात हुई, आपकी बहुत तारीफ़ सुनी। और सबसे बड़ी बात तो ये जिनके लोकलाइक हैं <clears throat> प्रेम चोपड़ा साहब, इन्हें बहुत प्यार करते हैं, इनको अक्सर घर पे बुलाते हैं, घंटों इनसे बातचीत करते हैं और प्रेम चोपड़ा साहब ने इनको कई फ़िल्मों में रोल दिलाए। एक हॉलीवुड की फ़िल्म भी, उसमें प्रेम चोपड़ा साहब की जवानी का रोल इनको दिया है। तो बहुत बड़े बड़े कलाकारों का आशीर्वाद है इनको, धर्म जी इनको बहुत प्यार करते हैं, बड़े बड़े सीनियर कलाकार इनको बहुत प्यार करते हैं और बहुत गुणी कलाकार हैं।
Thank you thank you और दोस्तों
हम लोग कुछ कुछ कर, किया जाए, कुछ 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 मस्ती, वो वो डायलॉग आप कुछ बोल रहे थे।
हाँ करते हैं। हाँ करते हैं, मस्ती करते हैं।